अज़ के इस वीडियो लेक्चर में जो ट्रिक्स एंड कंसेप्ट में दूंगा वो एक्चुली एसीड बेस थेयरी से रिलेटेड है और यह बहुत इजी है एंड इंपोर्टेंट भी तो सबसे बहले अगर हम बात करें कि दुनिया का को भी कंपाउंड अगर आपको दे दिय जाए और वो एसीड है या बेस तो उसको पैचानने के तीन तरीके हैं राइट सबसे पहले अरिहेनियस फिरी आई यह सब साइंटिस के नहें उसके बाद ब्रॉंस्टेड उसके बाद लूइस राइट तो अरिहेनियस के कोडिंग एसीड वो है जो हेच पलस डोनेट कर दे और आप कैसे पैचानेंगे कि वो हेच पलस डोनेट कर सकता है तो वो हैट्रोजन फ्लॉरीन से ऑक्सिजन से या नाइट्रोजन से अटाच होना चाहिए फोन वर्ट से हम याद रख सकते हैं या फिर एस्पी करवन से कौर्णर वाले एस्पी करवन से अटाच हो तो वो भी अगर कोई OH माइनस दे रहा है तो उसको बोलेंगे बेस एकॉर्डिंग टू अरिहनियस यह था फॉर एक्जामपल जैसे यहाँ पर यहाँ पर यह हैट्रोजन ऑक्सिजन से अटाच है तो यह एस्ट हो गए राइट एन ओएच तो यहाँ पर मैटल के हैट्रोजड है तो ओ पोड़ी एसीड तो ध्यान दे यह एसीड है इसमें कन्फिज कर देता कभी-कभी बट यहीं पर पी ओएच होल्थराइस होगा तो एक्चुली में यह क्या है हेच 3 पी ओधिरी फॉस्फोरस एसीड तो फिर यह क्या हो जाएंगे यह भी एसीड हो जाएंगे तो कैसे परचानेंगे उसका सिंपल तरीका यह है बट यह त्योरी हर जगा पर अपलाई नहीं हो सकती कहीं कहीं पर फेल हो जाती है तो फिर उसका ब्रॉंस्टेट नाम के सांटिस ने बताया तो उनका कहना था कि जो हेच पलस डोनेट करें वह एसीड सेम इसका भी कहना था ब और यहाँ पर हेच्ज प्लस यह हैज़गा तो यह क्या हो गया एसीड तो इसका भी कोई find boundary नहीं था तो बस इसका यह करना था कि जो water mat करने को तो हेच्जब्स डेदे तो एसीड और हेच्प्लस एक्सेप्ट कर ले तो बेस उसके बाद कि वह जो लोन पर but is करें जहां से देखो एंए फर एकसेप्ट ए फर एसीड जो लोन पे're एकसेप्ट करें वह एसीड होगा और जो लोन पड operations करेगा वो बेस होगा For example, जैसे यहाँ पे nitrogen के पास loan pair है, तो यह Lewis base कहलाएंगे, वैसे यहाँ पे nitrogen के पास loan pair है, तो यह भी Lewis base, यहाँ पे chlorine के पास loan pair है, तो यह भी Lewis base, यहाँ पे sulfur के पास loan pair है, तो Lewis base, तबको Lewis के coating acid base कैसे पहचाना, that's very easy, अगर उसके पास loan pair है, तो Lewis base, और अगर vacant orbital है, जैसे aluminium के तो लूइस एसीड जो लूइस एक्सेप्ट कर सकते हैं और यह सब यूज भी करते हैं और इसलिए पॉइंट ध्यान रखना है तो याद कैसे रखेंगे तो वेरी सिंपल है अलफा बेटिकल अडर हो गया A, B, L पहले अरिहनियस थेरी आई फिर ब्राउंस्टेड फिर लूइस इस पर बेस कोश्चन एजी पूशे आते हैं और आपको आसानी से होना अच्छे इसलिए यह कंसेप्ट को इस थेरी को अच्छे से समझ लेना आप आप कैसे पैचानेंगे कि कोई given acid strong है या weak तो that's very simple अगर किसी acid का equilibrium constant के ना तो question में दिया है ना ही उसके बारे में निकानने को कहा गया है तो फिर वो acid strong हो जाएगा और दूसरा by default six acid strong acid के category में रखे गए हैं जिसमें से तीन तो halogen वाल होगे hcl, hbr, hi इसलिए याद हो जाता है फिर oxo acid में hclo4, hno3, h2so4 तो यह total six acid by default strong acid के category माते हैं इसको छोड़ करके बाकि जितने भी हैं वो weak acid माते हैं और दूसरा उससे अच्छा पैचानने का तरीका क जिसका equilibrium constant नहीं given है, strong है, जिसका दे दिया तो वो weak होगा, right, similarly base भी दो type के हो सकते हैं, weak base या फिर strong base, again strong कैसे पैचानेंगे, तो उसका equilibrium constant के भी आपको ना तो given होगा question में, ना उसके बारे में पूछा गया है, तो वो strong हो जाएगा, right, और by default 5 base को हम लोग strong base की category में रखते ह कौन कौन है, तो चार first group वाल होगे, sodium, potassium, rubidium, cesium के hydroxide, और एक second group वाले last वाले barium के hydroxide, तो ये 5 by default strong base की category में आते हैं, इसको छोड़ करके जो भी हैं वो weak base है, या फिर question में अगर kb नहीं given है, तो strong है, otherwise kb given है, तो weak है, ध्यान तो अगर kb इसका भी दे दे, तो फिर weak है, kb की value देखना, और definitely kb की value, definitely क्या होगा, less than 1 होगा, यहां भी k की value less than 1 होगी, तो यह किलिए रो गया, now सबसे important concept, इसमें बच्चे बहुत confused रहते हैं, आप confused ना हो, उसके लिए रफिसर आपके साथ हैं, तो ध्यान से देखो कैसे करना है, strong acid से, जब आप h निकाल दोगे, तो उसका जो conjugate बनेगा, उसको conjugate base बोलते हैं, acid का conjugate base होता है, तो strong acid से जब हम h निकाल देंगे, तो क्या बोलेंगे, conjugate base और वो एक weak base होगा, यह धियान रखना है, जैसे for example, hcl, तो यह strong acid होगया कैसे, इससे आरा है right, और k नहीं given है, तो इससे h निकाल दे हमने, तो यह एक strong acid है, h निकालने के बाद जो बचा उसको बोलेंगे, conjugate base और यह एक weak base होगा, that means यह जल्दी आपको loan pair नहीं देगा, और आप कैसे पैचानेंगे कि acid किसमें लगाना, base किसमें, तो very simple है बेटा, sum में यही point लगेगा, h plus का difference होता है, only एक hydrogen का difference होगा, उसके formula में, जिसमें hydrogen ज्याद hydrogen हो गया, तो acid, यहाँ पे कम hydrogen, तो base, strong acid का conjugate base, weak base होता है, and vice versa, अगर weak acid होता, तो उसका conjugate base, strong base होता, तो ध्यान दे, अगर weak acid है, तो उसका conjugate base, क्या हो जाएगा, strong base हो जाएगा, तो इसमें base question क्या से पोजाते हैं, वो very important, कभी भी a strong acid से weak acid यह बन सकता है, यह possible है, strong acid से weak acid, but weak acid से strong acid यह कभी नहीं बन सकता, तो अब समझ सकतो, कि कोई a strong person, weak person को replace कर सकता है, लेकिन weak person, strong person को replace कर दे, ऐसा नहीं हो सकता, तो यह ध्यान रखना, इस आप से पूछा जा सकता तो very simple है, यह point ध्यान रखना, वैसे ही base के case में strong base का जो conjugate होगा, उसको acid बोलेंगे, base के conjugate को acid बोलते हैं, जैसे for example, noh, तो यह strong base है, क्योंकि यहां से है, इससे h minus 60 दिया, तो na plus, तो यह conjugate acid हो गया, और यह by the way, weak acid होगा, तो strong base का, जो conjugate होता, वो acid होता, और वो weak acid होता, यह वाइस वर्सा, weak base होता, तो उसका conjugate acid, strong acid होता, तो यह point को ध्यान में रखना है, now, अब हम application की बात करते हैं, question number one में, which of the following cannot act as Lewis base, तो Lewis के according base वो नहीं है, जो lone pair ना दे सके, ध्यान से देखो, यहां पे nitrogen के पास lone pair होगा, bonding का concept लगाना है, यहां पे sulfur के पास lone pair होगा, क्योंकि चारी bond बनाया है, यहां पे PCL5 में कोई lone कर नहीं है, तो यहीं Lewis base नहीं हो सकता, तो option C हो जागा, क्योंकि यहां पे CLF3 में chlorine के पास 2 lone pair, तो Lewis के according very simple हो, इस पे ज़्यादा question पूछे जाते हैं, तो ध्यान रखना है, next question is, कि amphoteric behavior of water is explained by, water amphoteric है nature में, that means यह acid का भी काम कर सकत बेस का भी, तो कौन सी theory से explain होता है, तो Lewis के according, अगर ध्यान से देखो, तो water के पास क्या है, lone pair, तो यह Lewis base का काम कर सकता है, लेकिन यह lone pair accept नहीं कर सकता, कोई vacant orbital नहीं है, तो इसलिए Lewis तो इसको explain नहीं कर सकता, और हैनियस के according, यह H+, दे सकता है, right, but OH- accept नहीं कर सकता, तो इ जैसे water की reaction आप NH3 से कराओगे, तो यहाँ पे water NH3 को H दे देगा, तो NH4 plus बन जाता है, और OH-, तो water ने क्या दिया इसको, H+, तो यहाँ पे water किसका काम कर रहा है, आपका, acid का, तो यह कौन हो गया, base, similarly अगर यहीं पे water की reaction suppose करो, आप H2S से कराएंगे, तो क्या होगा, तो य stable होगा, इसलिए हमने HO- नहीं बनाया, OH- नहीं, तो यहाँ पे क्या हुआ, तो ध्यान से देखो, इसने इससे H+, दिया, तो यह base का का काम कर रहा है, और यह acid का, तो water can act as acid as well as base according to bronze state concept, और यहाँ पे उसका verification है, तो इस point को ध्यान रखना है, question number 3 में again similar type question, which is Lewis acid, तो Lewis के according, acid व पेर कौन accept कर सकता है, जिसके पास vacant orbital हो, और किसके पास होगा, तो बता दिया, 13 group वाले, यहाँ पे यह 15 है, यह nitrogen 15 है, यह तो first group का, यह boron होगा, आपका 13, तो इसी के पास क्यों हो, क्योंकि उसके पास vacant orbital होगा, next conjugate base of hydrojoic acid, तो conjugate base पूछा right, और hydrojoic acid लगा हुआ है, तो hydrojoic acid HN3 को बोलते हैं, right, और इसका conjugate base मतलब H निकाल देंगे, तो क्या हो जाएगा, N3 minus, that is option B, तो इस टाप से पूछा जा सकता आपको, similarly, fifth में correct order of proton affinity, कौन जल्दी H plus लेगा, तो ऐसे question को कैसे करेंगे, पहले आप इसको H plus accept करा दो, तो यह क्या बन जाएगा, HI, HF, H2S, NH3, आप जो आपको concept देया था, कि strong acid का conjugate base, weak base होता है, यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखो, तो acidic order ऐसे आएगा, HI सबसाद होगा, फिर HF, H2S, NH3, और strong acid का conjugate base, weak base है, weak है मतलब, वो H plus जल्दी नहीं लेगा, तो इसलिए proton affinity का order पूछा जाएगा, तो फिर क्या हो जाएगा, तो इस step से आपको करना है, रफिसर जैसा सोचना बता रहे है, अगर वो weak base है, तो proton को accept जल्दी नहीं करेगा, strong base है, तो जल्दी करेगा, तो इसलिए strong acid का conjugate base, weak base होता है, नेक्स, question number 6 में, इस step से आपको acid का equilibrium constant या dissociation constant दे दिया, और आपसे पूछा गया है कि basic strength का order बताओ, तो very simple, you know, जिसका ka जादा होगा, उतना जादा acidic होगा, तो यहाँ पर अगर मैं acidic order निकालता, तो सबसे ज़्यादा के value को है, ध्यान दे 10 की power minus में, तो सबसे ज़्यादा आपका ये value है, तो HF होता है acidic, फिर कौन हो जाता है, HNO2, फिर HCN, और you know, strong acid का conjugate base, weak base होता है, right, तो basic strength order पूछा है, तो यह weak base हो जागा, तो basic strength का क्या हो जागा, F minus, NO2 minus, और CN minus, that means, CN minus सबसे ज़्यादा strong base होगा, फिर NO2 minus, last में F minus, तो यह answer हो जागा, तो ऐसे आपको करना है, next, इस type से दे सकता है, कि कोई dye protein acid है, उसका K1, K2 given है, तो overall dissociation constant बताने है, that means, यहाँ पर क्या कहना चाहा रहा हो, कि जो H2A है, वो HA minus और H plus में गया, तो आपको K1, 10 की power minus 5 है, फिर यह HA minus, आपका H plus और A minus 2 में गया, तो 5 into 10 की power minus 10 है, तो overall मतलब दोनों को add कर देना है, त तो H2A gives you 2H plus, right, और A minus 2, तो add करते हैं, तो equilibrium constant से अब जानते हो, दोनों multiply हो जागा, तो answer क्या हो जागा, 5 into 10 की power minus 15, तो answer क्या रहेगा, 5 into 10 की power minus 15, question number 8 में, conjugate base of OH minus, ऐसे question में बच्चे बहुत गलती करते हैं, ध्यान दो, conjugate base पूछा है, किसका OH minus का, that means, acid का conjugate base होता है, तो इसका मतलब यह खुद क्या है, acid है, और इसका conjugate base मतलब, यह acid है, तो उसमें एक hydrogen कम होना चाहिए, तो कम वाला कौन कौन है, यह, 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 चुकि और रेटी spec minus है, एक और hydrogen जाएगा, H plus के form में, तो minus 2 आएगा, तो answer क्या रहेगा, आपका D, similarly, conjugate base of 10 second, तो conjugate base पूछा है, that means, यह, खुद क्या, acid, acid का conjugate base होता है, और यह, अगर acid है, तो इससे एक hydrogen कम करना पड़ेगा, अभी आपको concept दिया था, always acid में एक ज्यादा hydrogen होता है, और conjugate base में उससे एक कम, तो इससे एक कम कौन सा हो जाएगा, दियान से देखो, HPO4 minus 2, minus 2 क्या हो है, क्योंक simple, bronze state के according, acid और base, कौन work कर सकता है, तो जो H+, दे भी सके, और H+, ले भी सके, तो HSO4 minus में minus है, तो यह H+, ले सकता है, और H+, ले करके, H2SO4 में चला जाएगा, चुकि इसके पास अभी भी एक H है, तो दे सकता है, SO4 minus 2 में चला जाएगा, तो option A हो जाएगा, यह क्यों नहीं हो क्योंकि Na2CO3 में औरेड़ी है, कार्बोनेट आयन हो गया, तो अब यह H+, ले सकता है, दे नहीं सकता, Ns3 में, lone pair है, तो यह H+, ले सकता है, दे नहीं सकता, OH minus में again, यह H+, ले सकते हैं, दे नहीं सकते हैं, तो इसलिए ध्यान रखना है, कि staff से question पूचे जा सकते हैं, Now, जाते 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 गयान की बाद, that is very important, कि कभी भी strong acid से weak acid बन जाएगा, that means strong person, weak person को replace कर सकता है, बट weak acid से strong acid कभी भी नहीं बनता, वैसे ही strong base से weak base possible है, यह reaction हो जाएगी, बट weak base से strong base नहीं बन सकता, इस पे base problem कैसे आ सकते हैं, जैसे यह reaction दे दिया, क्या यह reaction possible है कि नही तो आप acid वाले part को ठालो, H2SO4, एक strong acid हो गया, CH3COH, एक weak acid हो गया, तो strong acid से weak acid बन रहा, that means, यह reaction हो जाएगी, only acid वाले पर ध्यान देना, जैसे इस case में आपको यह clearly मालूम है, कि यह weak acid है, acetic acid, और यहाँ पर यह मालूम है, कि यह strong acid है, तो weak acid से strong बन रहा है, तो यह reaction नही है, तो आप कर सकतो, similarly, जैसे, क्या यह reaction possible है, ऐसा पूछ ले, तो यहाँ पर ध्यान से देखो, तो HCL, एक strong acid था, H2SO3, एक weak acid, तो strong से weak बन रहा है, that means, यह reaction हो जाएगी, बट अगर इस case में अगर आप ध्यान से देखें, तो यह एक weak acid है, और यह एक strong acid है, weak से strong बन रहा है तो नहीं हो पाएगा, तो बस इस part को ध्यान रखना, ऐसे question कई बार पूछे गए हैं, तो I hope मेरा यह परियास आपको अच्छा लगा होगा, इसमें हमने सारे basic part को cover किया है, next video lecture में हम बात करेंगे, कि acidic solution या basic solution का pH कैसे निकालेंगे, thank you